हेलो फ्रेंड्स तो आज चुम लोग शुरू करने वाले हैं वो exercise 7.2 इसे पूर वीडियो में हम लोग exercise 7.1 किये थे जिसमें simple interest के द्वारा हम लोग compound interest निकाल रहे थे और आज हम लोग direct formula करेंगे तो सबसे पहले formula से लिख लेते हैं ताकि आप लोग को आसान हो जाए अगर amount निकाल लाए तो amount होगा पी इंटू 1 प्लस आर by 100 to the power n या फिर t है न वहाँ जाए न है वो है number of years उसी तरह से अगर निकाल लाए मतलब components तो हो जागा amount minus principal यह होगा तब जब annually calculate कर रहे हो तो हम लोग यह formula यूज करेंगे कभी question आपको दिखने मिलेगा half yearly half yearly compounded half yearly लिखा रहेगा इसका मतलब क्या हो गया कि interest जो हुआ हाफ yearly मतलब six month and after six month वो मिलता है उस case में क्या हो जाता है n जो है वो दो बार हो गया मतलब n को हम क्या करेंगे two n बनाएंगे two into multiplied by n और यह हो जाएगा half years ठीक है और rate जो होगा वो क्या होगा चुक्की दो बार दे रहे है इसलिए rate को हम लोग divide कर देंगे मतलब r by two हो जाएगा नेया rate उसी तरह से quarterly का कर रह हर हर चार महिने में में मतलब 4 4 4 4 इस तरह से कितने बार मिल रहा है four times मिल रहा है गर इंटेस four times मिल रहा है तो n जो हो गया वो क्या हो गया four n हो जाएगा है ना मतलब four से उसको multiply कर देंगे और rate of interest जो हो जाएगा वो r by four हो जाएगा और उसके बाद जो formula है वो हम लोग लगा देंगे है ना चलिए अब सीधे exercise पे चलते है और exercise के माध्यम से इस formula को अच्छे तरह से समझने का प्रयास करेंगे एला कॉस्यन है की चल्क्ला देवाए प्रिंपल द्या हो ये रूपीस 15,000 ताम जो द्या हो ये येवाए 2 ये जन रेट अधर आन आंन कमतला हो हो है पर ये ये निन दिया हो ये निया हो किया हो है ये तौन यह तरह से, compounded annually, यहां पे annually compounded हो रहा है, तो फिर हम लोगे amount निकाले है, amount निकाले है, amount निकाले क्या हो रहा फर्मूला, p into 1 plus r by 100 to the power n, जहां पे n जो है, यह होगे 2 years, 15,000, 1 plus r, r कितना है मेरा, 10 by 100 to the power 2, 0 to 0 cancel out कर दी है, 10 plus 1, 11 हो जाया, इस प्रकार से यह हो गया, 15,000 into, चलिए यह आप लोग लिए करके दिखा देता हूँ, यह हो जागा, 10 plus 1 by 10 to power 2, और next step में लिखेंगे, 15,000 into 11 by 10 into 11 by 10, you cancel out कर दी है, और 11 into 11, 121 हो, और 121 को हम लोग 15 से multiply कर लेगे, सो 15 बंजा 15, कैरी 1, 15 बंजा 30, 31, 3, 15 बंजा 15 बंजा 3, 18, इस प्रकार से यह आगया, 1, 8, 1, 5, 0, यह amount निकला, और component निकाल ले बोल रहा, C i, C i is equal to क्या हो जाएगा, A minus P, A हो गया, 18,150 minus 15,000, इस प्रकार से हो गया, 3,150 रुपीज का एंटरेस्ट, यह हो गया, इसका एंसर, और 1 का 2 है, प्रिंस्पल, रुपीज, 156,250, n is equal to 1 on number 1 by 2 years है, और देखो, यहां पर लिखा हो है, compounded half yearly, तो half yearly है, तो हमों क्या करते है, time को बढ़ाएगे, यह हो जाएगा, 3 by 2 multiplied by 2 कर देगे, तो is equal to क्या हो गया, 3 half years, मतलब बगार 1.5 साल था, तो 6 months, 6 months, 6 months, तो यह हो गया, 3 half years, और rate of interest को half कर देगे, तो 8% था, is equal to क्यालेगे, 8 by 2, that equals to 4% half yearly, half yearly, अब हमों क्याक्योट करेंगे, amount, amount is equal to P into 1 plus r by 100 k power n, तो 156250, और यह हो गया, 1 plus 4 by 100 k power 3, 4 बन जा, और 25 फोर जा, होता है, इस प्रकार से 156250 multiplied हो जाएगा, 26 by 25 into 26 by 25, 26 by 25, 25 से सको डिवाइट करते है, 25 से 150 फोर, 6 मचा 62, 25 से 2 जा 50, 12 हो गया, तो 125, 25, 5 जा 125 और एक 0, फिर 25 से 25 25 जा 6 25 होता है, तो 250 आएगा, और 25 बन जा तो 10, इस प्रकार से आएगा, 26 into 26 into 26 into 10, 26 into 26 26 करेंगे, तो 676 होता है, तो 676 को 26 से, तो 676 को 26 से, तो 676 को 26 से अगर मल्लिप्लाई करते है, तो यह आएगा, 17576 और यह 0, इस प्रकार से यह आगया, अब हम लोग निकालेंगे, compound interest, compound interest is equal to amount minus principle, तो 175, 760 minus कर देंगे, 15, 156, 250 को, यह हो गया, 617 को यह आएगा, इस प्रकार से, compound interest is 19,510 रूपीस, after 2, move into question number 3, 1 कर 3, यह प्रेद यह अभाद यह अभाद यह अभाद, quarterly, p is equal to 1, 2, 3, 4, 5, so 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, यह 1 लक, और यहां पर टाइम दिया हुआ है नाइन मॉन्स और रेट अफ इंट्रेस्ट के दिया है और फूर परसेंट आर इस इकल टू परसेंट चुकि यह पहले इसको यह में बदलते हैं तो नाइन बाइट वह गया और चुकि यह कौर्टर ली था इसको फूर से मल्लिप्लाइ करे हां है पोर त्री जर ट्वेल थी त्री जर इसकल क्या गया है थी कौर्टर हो रहा है और इसको फूर से दिवाइट करेंगे त्रीस इकल टू एकल टू वान परसेंट पर क्वाटरली अना चलो अब अहीं इसको इसको कलकुलेट करते हैं एमांट इसकल अग n P हो गया 1 lakh 1 plus 1 by 100 का पावर 3 एक दो तीन चार पाच इंटो 101 by 100 101 by 100 और 101 by 100 एक तो तीन चार पाच पाच जेरो से यह cancel हो गया अब इसको हम लोग multiply कर लेते हैं और 10 से डिवाइड कर लेंगे यह 101 इंटो 101 इंटो 101 आया by 10 चल इसको multiply करते हैं और multiply करने पर आएगा 1030301 by 10 और we can write 103030.10 अब compound interest निकालेंगे A minus P so 103030.10 minus 12345 इस प्रकार से क्या आगिया 3030.10 compound interest यह हो गया असका answer question no.2 है find the difference between simple interest and compound interest on rupees 2500 for 2 years at 4% per annum compound interest being record semi annually semi annually का मतलब होता है half yearly है ना तो चलो पहले लिख लेते हैं P is equal to क्या दिया हुआ है rupees 2500 rate of interest 4% per annum and time is 2 years. इसे पहलेंगे क्या करते हैं? simple interest निकाल लेते है, simple interest होता है P into R into T by 100 इस प्रकार से 254 जा 100, 100 into 2 तो यह आगिया 200 rupees ठीक है ना वन रिद्रेस्ट इस चार्गे क्या होता है आर इसको इकल टो क्या हो जाएगा? 4 by 2 हाना? Half year ली है तो इसली हम लोग 2 से डिवाइड करें तो क्या हो गया? 2% हाया and time is equal to 2 years हाना? 3 हो जाएगा 2 into 2 that equals to 4 half years चलिय विसको solve करते है तो amount ही का लेंगे amount is equal to क्या होता है? तो p into 1 plus r by 100 to the power n और p हमारा है 2500 1 plus r हो गया 2 by 100 ka power 4 2500 into यह आया 51 51 by 50 into 51 by 50 51 by 50 and 51 by 50 by 50 by 50 by 50 तो 25 0 0 0 से पहले ही काड लेते हैं ठीक है? और 50 और 50 इस प्रकार से आया 51 into 51 into 51 into 51 into 51 by 2500 चलिए अब इसको multiply कर लेते हैं और उसके बात हम लोग 2500 से इसको डिवाइड कर देंगे हाना? multiply करने पाएगा 6 7 6 5 2 0 1 by 2500 अब हम लोग क्या करेंगा इसको? कि 4 into 4 से कर देता 25 400 हो जाएगा और जब 4 से हम लोग इसको multiply करेंगे तो यह आ जाएगा 60 80 4 by 25 4 जा 100 और दो 0 1234 1234 मतलब यहाँ पर पॉइंट वाठेगा तो यह आ गया 270 6 0 80 4 और वी कन राइट 270 6 0 8 8 component रस निकाल लेते हैं CI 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 is equal to क्या होता है A minus P that equals to 2706.08 और minus 2500 तो subtract करते हैं तो 0.08 तो ऐसी ही रहा जाएगा यह 6 0 और 2 206.08 यह यह 206.08 compound interest तो find the difference between simple interest and compound interest now we have to need to find the difference therefore difference in interest the difference तो कितना आया 206.08 minus 200 is equal to 6.08 rupees का difference आया और यह final हमारा answer आया ठीक है चलिए बढ़ते नेक्स्ट कॉस्ट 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 है और rate जो है वो दिया गया है R1 4% R2 5% और R3 6% तो जब इसका हम लोग amount calculate करेंगे तो सीधा सा हो जाएगा कि P into 1 plus R1 by 100 का power 1 हो गया मतलब T1 1 year फिर 1 plus R2 by 100 और 1 plus R3 by 100 इस प्रकार से 1st, 2nd और 3rd year का एक साथ हम लोग निकाल रहा है 3 1 2 5 1 plus 4 by 100 फिर 1 plus 5 by 100 1 plus 6 by 100 जो कटरा उसको काट लेते हैं 4 25 times 5 20 और यह 3 होगा तो यह 50 इस प्रकार से 3 1 2 5 into 25 और 1 26 26 by 25 multiply 20 21 21 by 20 multiplied 50 50 50 by 50 50 अब चलिए इसको divide कर लिए जाए 5 10 5 6 5 6 30 5 2 10 55 25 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 और 5 2 जाए और तो divide नहीं होने वाले यह होगा 13 2 26 इसका मतलब क्या आगया 21 into 53 divided by 4 तो इसको मतलब मल्डिप्लाइ कर लेते हैं और मल्डिप्लाइ करने के बाद जो आएगा उसका हम लोग क्या करेंगा 4 से divide कर लेंगे तो चलिए मैं इसको जल्दी से multiply कर ले पाहूं 13 into 21 13 इंजा 13 carry 1 13 इंजा 26 26 और 1 339 7321 carry 2 3326 6 2 8 5315 carry 1 35 33 33 9 6 8 6 14 3 1 इस प्रकार से ये आगया 1 4 4 6 9 4 4 4 4 3 12 4 6 24 6 4 2 29 4 7 28 1 4 2 25 2 25 इस प्रकार से आजाएगा 3 6 1 7 0 2 5 है ना हम लोग क्यान क्यानने बुलाया find the compound interest we need to find the compound interest therefore ci is equal to क्या होगा amount minus principal therefore 3 6 1 7 1 2 5 3 1 2 5 5 7 2 11 11 2 9 5 5 7 4 3 3 3 3 0 4 9 2 25 5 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 6 6 4 5 5 6 6 6 6 5 6 5 5 5 6 6 6 6 4 6 7 8 8 9 9 9 10 10 10 10 10 11 10 10 11 12 एंड फूर मन्स को मुझ क्या करेंगे कि टू यह तो ठीक है एस वल रहने देंगे और फूर यह स्कूर्ण कर देंगे एस में तो यह हो जाएगा फूर बाइट वाइट वोट इस तरह से यह तू लूमर वन बाइट री यह चलिए अब इसका मुझ एमांड निकालेंगे एमांड इस एकल्ड होता है पी इन्टू वन प्लस आर बाइट टू दी पावर टी और जब फ्रेक्शनल पार्ट रहेगा तो फिर उसको मुझ लिखेंगे वन प्लस आर्टी बाइट और यहां पे टी जो है वो फ्रेक्शनल पार्ट को मुझ लिखने वाले हैं तो पी कितना यहां पे रेट होगया 15 बाइट यहां पे बाइट होगया 15 बाइट यहांपे 1 पलस आर्टी में पाल फिफ्टीन रोटी होगया 1 बाइट री बाइट चलो है यह तो कट रहा है 3 5 यॉ मुझ दिखत नहीं यह न और यह 5, 3 यह 15 और 5,20 जा इस प्राकार से 2 6 4 0 0 into 20 और प्लस 3 तो क्या होगा 23 23 by 20 और यह कड़ जाएगा 5 20 तो 20 और 1 यह हो जाएगा 21 by 20 और यहां पर 2 था 2 देना मैं भूल गया है पर पावर 2 होगा क्योंकि 2 यह था चलिए अब हम लोग करते हैं फिर से 264 00 into 23 by 20 into 23 by 20 और into 21 by 20 और यह क्या हूब यह थो जा क्या हम्लिए यह थिसर प्ले कर लो तू जटू 2 तू जटू 2 तू 3 जटू 6 2 तू 4 तू 6 जटू 2 तू 6 जटू 2 जटू 5 2 PB वुपिए ओ से कैवले है टिया है बाले डिवाइर बाले दित बंडगा SulOpen आ गॉसा लुटी रवी धीला अर और फिर या अन्य बाले न September पाला सुर्च ए трथ राहि det ॅटिवाए इस अ कर ले घ्ला सब्सक्राइब कर लेता हूं और फिर विल पूट दे एंसर ना 23 x 23, 339, 326, 326 और 224, 925, 529 फिर 21 सब्सक्राइब कर लेता हूं, 925, 918, carry 1, 2415, 225, 2210, 9, 8, 2, 10, carry 1, 5, 10, 11, 1, 33 से मिल पना हूं, so, 923, 27, 3, 3, 3, 3, 7, 2, 3, 3, 3, 7, 8, 2, 9, 3, 2, 5, 3, 3, 3, 6, 3, 3, 3, 3, यह आया हमारा amount और हम लोग को निकालने बुला गया कि what amount will she pay at the end of 2 years and 4 months to clear the loan. So, this will be the final answer. In order to clear her loan, she had to pay 36,659.70 पैसे. चलिए, बढ़ते हैं, next question. Question number 5 गयोर. Now, question number 5 गयोर, Anil borrowed Rs. 18,000 from Rakesh at 8% per annum simple interest for 2 years. If Anil had borrowed this sum at 8% per annum compound interest, what extra amount would he has to pay? तेसने simple interest प्लिया अगर compound interest प्यार लेता, तो फिर कितना extra प्यार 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 लेता, means we need to find the simple interest as well as compound interest and we will find the difference of compound interest and simple interest. चलिए, कर लिए जाए, question number 5 गयोर. So, here principle is Rs. 18,000, okay, rate of interest is 8% per annum and time is equal to 2 years. So, first of all, SI is equal to कितना हो जाएगा, तो P into R into T by 100, चलिए, इसको मुझ लेता है, 18,000 into 8 into 2 by 100, 0, 0 से cancel out कर दिया, और इस प्रकार से, 8 to 16, 16 को मुझ लोग 180 से multiply कर लेता है, 16 को 118 से. So, 16.8 जा, 128, तो 12, 16 को मुझ लोग दिया है, तो 6, 2, 8, 1, 2, 288 से प्रकार से, और 0. So, it will be Rs. 2880. यह सिम्पल इस निकला है, चलिए, बहुँ हम लोग, रेंट इंट्रेस्ट इसन फेट पर संट पर संट कंपाउंड इस इस और इस रागे वन इंट्रेस्ट इस चार्ग इंट्थ इस जा द दब then a is equal to 18,000 into 1 plus 8 by 100 to the power t for 2 425 18,000 into 27 by 25 into 27 by 25 five five to 25 five to 15 three 18 15,000 five five seven 35 five to 10 05 five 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 to 25 by 25 two 20 five four to 25 five to 20 if you are not going to divide, so it will be one hundred forty four into 27 into 27 by five so we calculate it बोपर लेतने हैं? 144, 27 1048, 28, 1939, 30 23, 7, 3, 10 428, 428, 8, 2 Art, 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 In इस कर नभनाकम टेका, 27,inn 56, 35 56, 56, 65, 61, 36 56, 56, 66, 62, 36 21, 26, 27 18 16, 18 16 17 61 6, 7, 9 171 14, 171 10 इस प्रकार सी याया किया 104976 by 5 और डिवाट करिंगा तियो जागा 6-2-012, 14-115, 19-18, 19-18, 19-18, 19-20, 20-20, पर बायड जाए गा, हना, इस प्रकार सी याया अमांट हम लोको निकालना है CI, therefore, compound interest is equal to 20,995.20, minus 18,000 को हम लोक सब्क्राट करेंगे, तो विल गेट, compound interest, 20 हो गया, एक, दो, तिन, तो ही बाड़ आगा, 599, और 20, 18 करेंगे, तो 2, ये आगया, compound interest, अब क्या बोल रहा है, what extra amount would he have to pay, therefore, extra amount paid by him, extra amount he had to pay if interest is charged compounded therefore, 2, 995.20, और सब्क्राट करेंगे, 2, 8, 8, 0 को, तो ये 20 पैसे तो हो गया, ये 5, 7, sorry, sorry, ये 5 हो गया, 9 से 8 गाना है, तो 1, फिन, 9 से 8 गाना है, तो 1, और 2 से 2 गाना है, ये आगया, रूपीस कितना, 115 रूपीस, और 20 पैसे, इस विल बी दा answer. Actually, moving forward to next question, question number 6. Rohit borrows Rs. 86,000 from Arun for 2 years at 5% per annum simple interest. He immediately lent out his money to Akshay at 5% compounded interest compounded annually for same period. Calculate Rohit's profit if the transaction at the end of the 2 years. तो यहाँ पे जो है, Rohit ने क्या किया, कि borrow किया Arun से 86,000, 2 years के लिए 5% simple interest के हिसाब से, और इसने इसको अच्छे को दे दिया, कर जा, और उससे charge करने लगा compounded interest. तो यहाँ पे जो है, Rohit को कितना income होता है, हाला कि उसने अपने तरफ से कुछ नहीं किया, आज कर लोग ऐसे भी करते हैं, इससे लिए और उसको ज्यादा दर पर दे दिये. तो यहाँ पे निकालना है, कि Rohit का actually इस transaction में कितने का profit हो रहा है, तो सीम जैसा question नवर 5 किये थे, we will do the same thing, हाना, तो first case में क्या है, कि simple interest में लोग निकालना है, पी इस इकल तो वही है, 86,000, rate है 5%, ताइम इस इकल तो 2 years, so we need to find simple interest, simple interest क्या हो गया, तो 86,000, into 5, into 2, by 100, is equal to 8600, इतने रुपय का interest उसको pay करना पड़ता, किसको? अरुन को, अब second case में क्या है, it was lent to, अच्छे है, हाना, तो P तो वही है, और 86,000, rate of interest केतना दिया है, तो 5% ही दिया हुआ है, rate of interest में change नहीं कर रहा, time भी वही है, 2 years, just अभी जबर क्या हो रहा, compounded, annually charge कर रहा, तो हम दो compounded interest निकालें है, तो उसके लिए amount का formula, 86,000 into P into 1 plus 5 by 100 to the power 2, 86,000, 520, इस प्रकार से 21 by 20 into 21 by 20, 0, 0, 0, 0, 2, 4 जा 8, 2, 3 जा 6, 1, 0, 2, 2 जा 4, 2, 1 जा 2, 2, 5 जा 10, तो 21 x 21 x 21 x 215 जो आएगा वो एमांट होगा चलो इसको मुझो काल्कुलेट कर लेते हैं तो 94,850 से वह लोग 86,000 को क्या करेंगे हैं करेंगे तो इस प्रकार से कितना आया इंट्रेस्ट ये देरफोर रोहित्स प्राफिट रोहित्स प्राफिट्स प्राफिट्स इस ट्रांजेक्शन में कितना हुआ तो 8815 से हम लो क्या करेंगे 8600 को सब्ट्राट कर देंगे तो ये तो 15 हो गया 6 to 8 मतलब 215 रुपीज का इसको प्राफिट हो जाता है था ना चलिए नेक्स्ट कॉस्चिन कॉस्चिन इंबर 7 सब मोग कॉस्चिन सा देर और तूमस्च कॉस्चिन सा 7 7 बनाता हूं और निक्स्ट जो है व्लोग आगे फिर निक्स्ट वीडियो में देखेंगे मुकेस बारोट रुपीस 70,000 75,000 from bank if the rate of interest is 12% per annum find the amount he would be paying after one and half year if the interest is compounded annually and compounded half yearly so he is rupees 75,000 rate is 12% and time is one and half of years first case when interest is charged compounded annually interest is charged compounded annually जब annually charge करेंगे है तो इसमें कोई changes नहीं हम सिदा करते हैं amount is equal to 75,000 into one plus 12 by 100 the power one और यहां पे होजागा one plus rtm लोग करते था ना तो होगा 12 into one by two by 100 और चुकी one पागर कोई दिक्क नहीं इसके लिए 20 सी यह 20 हमने कैंसल आउट कर दिया 25 3 जा 75 होता है 0 30 इस प्रकार से पूरे कैंसल आट होगा तो 30 into 28 into 106 को जो multiply करेंगे we will get the amount when interest is charge compounded annually so चलो जल्दी से स्कोव लोग multiply करते है 106 को करेंगे 3 समने करते है 6 3 18 और 3 इस प्रकार से यागे और 28 समने करते है 8 20 6 4 6 14 8 24 25 8 23 16 करी 12 12 13 or 3 6 4 6 4 10 5 8 1 9 6 2 8 2 0 इस परकार से यागे 8 9 0 4 0 second case when interest is charged compounded half yearly compounded half yearly अब जो half yearly pay करेगा तो rate क्या होगा half कर देंगे चुकि time जो है बढ़ जा रहा six six month का बढ़ जा रहा six month में फिर six month में फिर six month में इस प्रकार से तब rate बजाएगा क्या जो दिया गया rate है r is equal to क्या हो जाएगा r by 2 मतलब 12 by 2 that equals to six percent half yearly लगेगा rate of interest और time जो हो जाएगा यह है two and two and three three by two into two करेंगे that means three half year अब देखो one by two one हो लंबर one by two का मतलब समझो की one year है and six month और चुकि यह half year ली है मतलब six month six month कर के देंगे तो यह six month हो गया one year में फिर six month और six month मतलब three times this quantity देना है तो वही हो गया three half year clear है चलिए अब हम लोग निकाल लेता है amount so amount is equal to formula same way 75,000 into one plus rate of year six by hundred or time job we'll get three half years so 75,000 into two threes of 50 oh yeah so 50 or 353 okay 53 by 50 into 53 by 50 into 53 by 50 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5 so 505 और 15 और 53 जा 50 अब तो नहीं करेंगे तो यह हम लोग क्या करेंगे क्या होगा है यह हम लोग को easy हो जाएगा calculate करने में तो 53 into 53 3 3 3 9 5 3 15 5 3 15 5 5 5 10 6 7 8 2 8 2 8 0 9 I say be or 53 6 9 new year 27 8 to new year 24 32 36 7 8 9 5 45 85 45 5 12 10 10 or 4 11 7 7 8 8 4 1 7 7 8 8 4 1 20 21 21 21 22 23 23 24 25 26 carry 2 8 24 26 carry 2 4 12 13 14 carry 1 3 1 4 इस प्रकार से आगे, 4, 4, 6, 6, 3, 1, by 5. चलगा, 5 से दिवाइड करना है, तो हमने क्या करेंगे, 2, 6 को मुटिप्लाई कर देंगे, तो 2, 1, 2, 3, 2, 6, 6, 2, 2, 12, carry 113, 6, 2, 2, 1, 13, 4, 2, 8, 1, 9, और 4, 2, 2, 8, 8, और प्टा दिया है, यह हमारे निकला, amount, यह निकालना था, 89,326, और जब annually charge हो रहा है, तो हमको मिल रहा है, 89,040, इसका मतलब क्या होगा है, कि अगर compounded half yearly दे रहा है, तो उस case में, rate of interest, यह का सकते interest हमें, ज्यादा मिल रहा है, हमें चुके amount ही निकालना था, और आज तक के लिए बस इतना ही, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और अब भी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों के बीच सेयर करें, थैंक यू बेर मच, झाओे पेजगरि अग्यू हाईश जियर को सब्सक्राइब करें, तक क schemas करें। झाल झाल